क्लास नाइन्थ आज हम देखेंगे surface area and volumes exercise 13.1 का क्वेश्चन नंबर फोर। तो क्वेश्चन नंबर फोर में हमको दिया है the paint in a certain container is sufficient to paint an area equal to 9.375 metre square. How many bricks of dimension 22.5 centimetre into 10 centimetre into 7.5 centimetre can be painted out of this container. Means हमारे पास एक कंटेनर है और उस कंटेनर के अंदर क्या है, हमारे पास पेंट है, और वो इतना पेंट है हमारे पास कि वो कितने एरिया को पेंट कर सकता है, 9.375 मीटर स्क्वायर। अब इसमें पूछा है कि उससे हम कितनी ईंटों को पेंट कर सकते हैं। ब्रिक्स मतलब ईंटें, और वो जो ईंट है वो कैसी शेप की होती है, क्यूबॉइड शेप की, तो उसकी हमें लेंथ ये दी है two, twenty two point five, breadth दी है ten and height is seven point five. तो हम क्या काम करेंगे इसमें, पहले हम निकालेंगे एरिया ऑफ ब्रिक, और अगर हमको एरिया ऑफ ब्रिक पता चल जाएगा तो फिर हम उससे ये पता लगा लेंगे कि कितनी ब्रिक्स जो हैं उन पर हम पेंट कर सकते हैं। देखो जैसे अगर मान लीजिए हमारे पास एक कंटेनर है और कंटेनर में मान लेता हूँ, मान लीजिए ये है, ठीक है, इस कंटेनर के अंदर क्या भरा हुआ है, पेंट है, और मान लिया मैंने वो कितना है, वो मैंने मान लिया 50 मीटर स्क्वायर पेंट जगह को पेंट कर सकता है, इतना पेंट इसके अंदर है। और आपसे कह दिया जाए कि आपके पास एक ब्रिक है, मीन्स एक ईंट है, तो एक ईंट जो है उसके कितने फेस होते हैं, सिक्स फेसेस। तो ये जो छः फेसेस वाली आपके पास ईंट दे रखी है, इसको अगर आपको पेंट करना है तो आपको इसका एरिया पता होना चाहिए। मान लीजिए इसका एरिया है टेन मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो अगर आपसे ये कहा जाए कि इस वाले कंटेनर के अंदर जो पेंट है ऐसी कितनी ईंटों को पेंट कर सकता है, तो आपको पता है एक ईंट के अंदर कितना खर्च हो जाएगा, इसमें से टेन, दो में कितना खर्च हो जाएगा ट्वेंटी, थ्री में थर्टी, फोर में फोर्टी और फाइव में फिफ्टी। तो हम इतना लंबा तो सोचेंगे नहीं, हमको क्या काम करना है कि हमारे पास हमको ये पता चल गया कि पांच ईंटों के ऊपर हम पेंट कर सकते हैं। तो वो कैसे आएगा, जो हमारा इसके अंदर पेंट था उस पेंट को हम डिवाइड कर देंगे एक ब्रिक के एरिया से। तो इस तरीके से हमको ये करना है कि हमारे पास जो कंटेनर है उसका तो हमें पता है उसके अंदर कितना पेंट है, उसके अंदर इतना पेंट है कि इतनी जगह को वो पेंट कर सकता है। अगर हम ये पता लगा लेते हैं कि हमारे पास ब्रिक का एरिया कितना है तो हम ब्रिक के एरिया से डिवाइड कर देंगे और हमको ये पता चल जाएगा कितनी ब्रिक्स पर पेंट हो सकता है। जैसे यहाँ पर आप 50 को अगर 10 से डिवाइड करते हो तो कितनी ब्रिक्स पर पेंट कर सकते हो आप, पाँच ब्रिक्स पर। तो यहाँ पर आपने नीचे की तरफ क्या लिया, ये लिया आपने एरिया ऑफ ब्रिक, और ऊपर की तरफ जो आपको इस कंटेनर के अंदर पेंट दिया था उसका एरिया। तो इस तरीके से ही आपको करना है। पहले हम इसमें क्या निकालेंगे, एरिया ऑफ ब्रिक। तो ब्रिक हमारे पास कैसी शेप की होती है, ब्रिक होती है हमारे पास क्यूबॉइड शेप की, और क्यूबॉइड शेप का हमारे पास टोटल Surface Area कितना होता है, वो होता है two into L B plus B H plus H L, ठीक है। मान लीजिए इस तरीके की आपके पास कोई ब्रिक है, तो इसका हम निकालेंगे पहले एरिया। तो हम इसका जब सॉल्यूशन करेंगे पहले निकालते हैं Surface Area of one brick, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला क्या होगा, two into L B plus B H plus H L, क्योंकि हमारे पास जो ईंट होगी उस ईंट के हम छः की जो, जो सरफेस है उन सब पे पेंट करेंगे। मान लीजिए जैसे ये मेरे पास एक बॉक्स है, इसी तरीके की आपके पास ईंट होगी, इसकी हर एक सरफेस पर आप पेंट करोगे। यहाँ सामने, इसके पीछे दो हो गए, एक हो गया ये वाला, यहाँ पर पेंट करोगे, एक हो गया इसका ये वाला फोर, एक हो गया फाइव और एक हो गया ये वाला हो गया सिक्स। तो हम इस तरीके से छः फेसेस का एरिया निकाल देंगे। और टोटल Surface Area छः फेसेस का क्या होता है, two into L B plus B H plus H L. ये क्यूबॉइड का मैंने जब आपको बताया था इंट्रोडक्शन में, वहाँ पे ही बता दिया था फॉर्मूला। तो यहाँ से हमारे पास इसकी जो लेंथ है वो लेंथ हमारे पास कितनी गिवन है, 22.5 सेंटीमीटर, और साथ में इसकी जो ब्रेथ है, ब्रेथ कितनी है 10 सेंटीमीटर, और साथ में ये जो ब्रिक है इसकी हाइट कितनी है हमारे पास 7.5 सेंटीमीटर, ठीक है। तो लेंथ ब्रेथ हाइट हमारे पास है, अब उनकी वैल्यू पुट कर दो बस। तो यहाँ से हम लिखेंगे टू इंटू एल की जगह आप कितना लिखोगे 22.5, तो एल की जगह आ गया 22.5, और ब्रेथ कितनी है, ब्रेथ है 10, तो वहाँ पर हमने 10 रख दिया, प्लस ब्रेथ की जगह कितना रखेंगे हम 10, और इसकी जो हाइट है उसकी जगह हमने कितना रख दिया 7.5, प्लस फिर हाइट की जगह कितना रखेंगे 7.5, एंड लेंथ की जगह कितना रखेंगे 22.5, ठीक है। अब कैलकुलेशन कर लेते हैं हम इसकी। तो 2 मल्टीप्लाई 22.5 की जब आप 10 में मल्टीप्लाई करोगे तो वो 225 आ जाएगा। देखो 22.5 की मल्टीप्लाई अगर हम 10 में करते हैं तो पॉइंट हटा के नीचे कितने जीरो आएंगे, एक, क्योंकि यहाँ पर एक से पहले पॉइंट है तो 10 से 10 कैंसिल हो गया, क्या क्या बचा 225। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कितना आ गया 225। उसके बाद 10 की मल्टीप्लाई हम 7.5 में करेंगे तो कितना आएगा, तो 7.5 की अगर आप 10 में मल्टीप्लाई करते हो तो यहाँ पर भी एक डिजिट से पहले पॉइंट है, 10 से 10 कैंसिल हो गया, क्या बचा हमारे पास 75। तो यहाँ पर हमने लिख दिया कितना 75। उसके बाद 7.5 की मल्टीप्लाई 22.5 में करनी है, तो यहाँ पर आप कर लोगे 22.5 की मल्टीप्लाई 7.5 में, तो 5 5 जा 25, 25 का आ जाएगा 5 कैरी 2, 5 2 जा 10 और 2 12 का 2 कैरी 1, 5 2 जा 10 एंड 1 11, 7 5 जा 35 कैरी 3, 7 2 जा 14 और 3 17 कैरी 1, 7 2 जा 14 एंड 1 15। तो ये आ गया 5, 5 and 2 7, 7 and 1 8, 5 and 1 6 and 1। एक से पहले पॉइंट इसमें था, एक से पहले इसमें था, तो हमारा जो आंसर आया है इसमें हम कितने डिजिट से पहले पॉइंट लगा देंगे, 2 से पहले। तो ये आ जाएगा 168.75, ठीक है। अब इन तीनों को प्लस कर दो तो 22.5, 75 और 168.75। इनमें कोई पॉइंट नहीं है तो ये पॉइंट से पहले के माने जाते हैं।
इनको हम प्लस कर लेंगे तो यहाँ से फाइव आ जाएगा, यहाँ पर से सेवन, इन तीनों को प्लस करके आ गया एटीन, कैरी वन, टू और one three, three and seven ten, ten और सिक्स सिक्सटीन का सिक्स, कैरी वन, और यहाँ से आया टू थ्री एंड फोर। तो हमारे पास कितना आ गया four hundred sixty eight point seventy five. तो इन तीनों का सम आया हमारे पास four hundred sixty eight point seven five. अब इन दोनों की मल्टीप्लाई कर लो, टू की मल्टीप्लाई हम करेंगे इसमें, तो four hundred sixty eight point seven five में टू की मल्टीप्लाई कर लेते हैं। टू फाइव जा टेन का ज़ीरो, कैरी वन, टू सेवन जा फोर्टीन एंड वन फिफ्टीन का five, carry one, two eight जा sixteen and one seventeen, carry one, two six जा ट्वेल्व एंड वन थर्टीन का three, carry one, two four जा एट और वन नाइन। तो हमारे पास कितना आया nine three seven point five zero centimetre square. तो हम लिख लेते हैं nine three seven point five zero centimetre square. ये हमारे पास क्या आ गया, एक ब्रिक का Surface Area. अब हमारे पास जो दे रखा था वो हमारे पास दिया है कि हम उस कंटेनर के अंदर जितना पेंट है उससे कितने एरिया को पेंट कर सकते हैं, nine point three seven five metre square. ठीक है, यहाँ पर ये मीटर स्क्वायर है, यहाँ पर ये सेंटीमीटर स्क्वायर है। तो हमें क्या काम करना पड़ेगा, इस मीटर स्क्वायर को हम किस में चेंज कर देंगे, सेंटीमीटर स्क्वायर में। तो आपको मैंने ये चीज़ बता रखी है कि वन मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, हंड्रेड। तो अगर वन मीटर स्क्वायर में हम देखेंगे, स्क्वायर का मतलब है दो बार, तो यहाँ पर hundred into hundred centimetre square. तो हंड्रेड की जब हंड्रेड में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, वन टू थ्री फोर, चार जीरो आ जाएंगे। तो वन मीटर स्क्वायर में कितने सेंटीमीटर स्क्वायर होते हैं, टेन थाउजेंड सेंटीमीटर स्क्वायर। ये बात समझ में आई ना आपको। एक मीटर में हंड्रेड होते हैं तो मीटर स्क्वायर के लिए दो बार लिख लिया हंड्रेड। अगर यहाँ पर मीटर क्यूब होता, अगर वॉल्यूम में आएगा ऐसा आपके पास, तो हम वहाँ पर कितनी बार लेते हैं हंड्रेड, थ्री बार। तो हम सबसे पहले ये जो हमको एरिया दिया था इसको हम किस में चेंज कर लेंगे, सेंटीमीटर स्क्वायर में, या फिर इसको मीटर में कर सकते थे हम। अब हम इसको चेंज करेंगे किसमें, मीटर सेंटीमीटर स्क्वायर में। किसकी मल्टीप्लाई कर देंगे इसमें, टेन थाउजेंड की। तो यहाँ पर आप अब लिखोगे कि पेंट इन the container कितना है हमारे पास, वो है nine point three seven five metre square. इतना हमारे पास अवेलेबल है पेंट। ठीक है, अब इसको हम क्या काम कर देंगे, nine point three seven five इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे किसकी, टेन थाउजेंड की। और जब आप टेन थाउजेंड की मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये किसमें चेंज हो जाएगा, ये चेंज हो जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर में। ठीक है, अब हमारे पास यहाँ से अगर मैं पॉइंट हटा देता हूँ तो वन टू थ्री, तीन डिजिट से पहले पॉइंट था तो तीन जीरो यहाँ पर आ गए। इन तीन जीरो से ये तीन जीरो कैंसिल हो गए, तो हमारे पास क्या बचा, nine three seven five zero centimetre square. ये हमारे पास जो कंटेनर था उस कंटेनर के अंदर जो पेंट था उसको हमने किस में निकाल लिया, सेंटीमीटर स्क्वायर में।
अब हम क्या काम करते हैं, अब हमको नंबर ऑफ ब्रिक्स निकालनी है। सीधा सीधा हमको क्या करना है, ये जो एक ब्रिक का एरिया है इसको हम, इससे हम डिवाइड कर देंगे इसको। तो अब हमारे पास निकालना है number of bricks to be painted, कितनी ब्रिक्स को हम पेंट कर सकते हैं। तो हमारे पास अवेलेबल पेंट कितना है, तो हम इसको लिख सकते हैं अवेलेबल पेंट अपॉन, यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर आएगा आपके पास surface area of one brick, ठीक है। तो अवेलेबल पेंट कितना है हमारे पास, nine three seven five zero centimetre square, इतने एरिया को पेंट कर दे, इतना एरिया हमारे पास, इतना पेंट हमारे पास है। और साथ में एक ब्रिक का एरिया कितना है, वो है हमारे पास nine three seven point five zero centimetre square, ठीक है। अब यहाँ पर आप एक चीज़ देखो, यहाँ पर पॉइंट दे रखा है, तो दो डिजिट से पहले पॉइंट है, तो जब नीचे से पॉइंट हटता तो ऊपर जीरो आती है, और जब यहाँ पर देखो ऊपर पॉइंट हटा था तो नीचे जीरो आई थी। तो यहाँ से जब हम पॉइंट हटाएंगे तो ऊपर कितना आ जाएगा, यहाँ पर हंड्रेड। सेंटीमीटर स्क्वायर से सेंटीमीटर स्क्वायर कैंसिल हो गया, और nine three seven five zero से nine three seven five zero पूरा का पूरा वन बार कट गया, और वन से जब हम हंड्रेड की मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, हंड्रेड ब्रिक्स, ठीक है। तो हम कितनी ब्रिक्स को पेंट कर सकते हैं, हंड्रेड ब्रिक्स। हमारे पास जो कंटेनर में पेंट था वो इतना था, मतलब इतने एरिया को पेंट कर सकता था, और एक, अ, ब्रिक का एरिया इतना था, तो हमने निकाल लिया दोनों को डिवाइड करके, कितनी ब्रिक्स आ गई हमारे पास, हंड्रेड ब्रिक्स। हंड्रेड ब्रिक्स को हम पेंट कर सकते हैं।